हम इस वक्त तेलंगाना में हैं और तेलंगाना की राजनीती को समझने के लिए यहां के आबो हवा को समझने के लिए राजनीतिक सरगर्मी को समझने के लिए हम इस वक्त हैदराबाद में हैं और हैदराबाद में हम ये भी जानना चाहरे हैं कि सच में जितने बी आरेस के दावे हैं क्या वो वाकई जमीन पर उत्रे हैं। इसको समझने के लिए हम बी आरेस के ही एक वरिश्ट नेता हैं और वो इस वक्त यूथ आईकॉन के तौर पर मानने जा रहे हैं। आजम साहब है हमारे साथ हम इन से पूछ लेते हैं कि आखिर क्या वाकई बी आरेस ने वो काम किये हैं जिसके बदौलत आप लोगों को आपकी पार्टी को मान सम्मान औहदा प्यार फिर से मिलने जाए। सबसे पहले मैं आपकी चैनल से सबको नमस्ते और आदाब कहूंगा। देखिए बी आरेस ही एक ऐसी पार्टी है जिसने साड़े नौ साला हुकूमत में वो काम अंजाम दिये जिस चीज़ का वादा हमारे सीम केसियार साब ने किया था। सबसे पहली चीज एक इनसान की जिन्दगी में अच्छी जिन्दगी गुजानने के लिए उसका अमन का माल होना बहुत जरूरी होता है और तिलंगाना बनने के बाद सबसे पहले अमन को बर्खरार करने के लिए केसियार साब ने बहुत बड़ा रोल अदा किया ये मुस्लिम सी की साइफ चारो मिलकर भाई भाई की तरह रहते हैं और इसी सबसे बड़ी मिसाल चार मिनार है जब आप हैदरबाद का नहाम लेते हैं तो लोग चार मिनार का जगर जरूर करते हैं क्योंकि चार मिनार एक सिंबल ऑफ आइकॉन ऐसा है जिसमें चारों मजभ चार मिनारों की तरह ठेरे हैं और ये तिलंगाना उसी पे जो है ना एक मिसाल है और हमारे सीम साथ तिलंगाना हासिल करने के बाद हमारी जिंदगी के लिए सबसे बेसिक नेसिसिटी जो होती है वो ह पेट बने के लिए राशन एक दिन का सर्वे हुआ था शयाद आपको याद है 2014 में जिस तक से सर्वे हुआ अपोजिशन का कहना यही था कि सर्वे के जरीए SCST BC Minority को दबा दिया जाएगा लेकिन यह सर्वे के बाद केसियार साब को इस बात का मुकम्मिल अंदाज़ा हो गया था कि हमारे इस रियासते तिलंगाने में सबसे बैकवर्ट क्लासस कौन है सबसे गरीब लोग कौन है और इनके हालात कैसे हैं इसके बाद इन्होंने ओल्डेज पेंशन आसरा पेंशन जिससे हम कहते हैं उसको लागो किया अंदरपरदेश के दौर में यह 200 रुपे था कि अंदा बढ़के यह अंदा एलेक्शन जवागा रही है कि जिस तरह से होडिंग, पोस्ट और बैनर वो पूरे हैदराबाद में देखने को में बलकि तेलंगाना में वो कह रही कि एडवर्टाइजमेंट की सरकार है वो सिर्फ एडवर्टाइजमेंट ने विस्वास करत होती है और सिर्फ एडवर्टाइज कर रही है जबकि जमीनी इस तरह बहुत अलग है बहुत विप्रीत है और लोग अब कहीं न कहीं से उन पार्टियों का इल्जाम है कि नौ साल में बहुत तंग हो गए हैं बहुत परेशान हो गए इस वार बदलाओ के लिए बोट आप किसी गाउं के इंडिरेर चले जाई है आपको रोट की कनेक्टिविटी मिलेगी इंस्ट्रा स्ट्रक्चर मिलेगा घरे घर पानी मिलेगा किसानों को खेत हरा बरा रखने के लिए आसरा पेमारे बदू का जो है ना उनको एड मिल रहा है वहीं नहीं 2400 गंटे उनको कर उस पर पानी मिल रहा है यह तरखकी की तरफ जार आए आंदरा और तेलंगाना मिला हुआ था तो सबसे आदा रेवेन्यू मैं आप आंधिस आंदरा वालों से पूर्स सकते कि कहां से जनरेट होता था वह यह तैले निजाम स्टेट जो था यहां पर यूनिवर्सिटीज थ कि यह बरबाद हो सेके लेकिन जब फिर दुबारा जिपसका वेजिटेशन चला 14 साल का आज हम क्यों डेलप्ड है अंदरा पीछे क्यों है इसकी सिंपल सा रीजन और कॉंग्रेस को बीजेपी को को मुद्दा है ही नहीं आज जो हमारे पास फेसिलिटीज है हमारे पास जो बीजेपी बीजेपी सिंपल डिजेट पे है तो बहुत मुश्किल है देखिये मैं समझता हूं आएंदा एलेक्शन में पब्लिक बहुत समझदार है जिस नेता जिस कॉवर्मेंट ने उनके लिए काम किया वही उसको वोट देंगे और बी आरेस हमेशा अवाम के बीच में रही है अवाम का काम की है केसियार साहब होने दो केटियार साहब होने दो आज हमारा तेलंगाना स्टेट में जो भी कोई हैदरबाद उतरता है चारो तरफ देखकर सोचता है कि हैदरबाद में है या दुबाई में है या डालेस में जो डेलेप्मेंट यहां पे इंफर शबस पता है माल मिर्जा का होता तो पीर आज यहीं होते है वो घाली मिर्जा क्यों बन जाते। खेर बराल कहना बहुता हसान है लेकिन जो कुछ भी है आज ये त्लंगाना चुमत साड़े सबसे पहले को लगता है कि आपकी सरगार बनेगी डेफिनेटली बनेगी और हम इंशालला आपको बराबर तीन डिसमबर के बाद एक एद का माहूल होगा हमारे तेलंगाने में आपको भी दावत देंगे उसकी तो आदम साथ जो यूथ आइकॉन है तेलंगाना के और लगता कि तीन डिसमबर के बाद सरकार इनकी बनने जा रही है जबकि बीजेपी कॉंगरिस कह रही है कि सरकार बनना अब दूर के खाब सुहाने जैसे हैं देखना दिजस्प होगा कि आखिर जो आवाम है तेलंगाना की वो किसको अपना निजाम चुनती है आशिफिक बाद तेलं इनकी बाद गाना, News India